आज मैं बना रही हूँ बेसन का चीला। बेसन के चीले की रेसिपी ना आपने मेरे चैनल पर बहुत पसंद की है, तो आज मैं उसी रेसिपी को कुछ अलग तरीके से बनाने वाली हूँ। तो आइए बनाते हैं इसे। ये जो रेसिपी है ना इतनी अच्छी और इतनी टेस्टी लगती है खाने में कि आपका जब मन करे कुछ हेल्दी खाने का तो आप इस रेसिपी को बनाएँ और इंजॉय करें। तो बेसन का चीला बनाने के लिए मैंने आज मोटा वाला बेसन लिया है, आप बारीक वाला भी ले सकते हैं। पहले क्या करना है ना, 1 cup बेसन लिया है मैंने और इसमें क्या है ना थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का बैटर आप पहले तैयार कर लें। उसके बाद इसमें 1 से 1.5 चम्मच नमक डाल दें, आधा से 1 छोटा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाल दें, 1/4 छोटा चम्मच मीठा सोडा डाल दें। मीठा सोडा डालने से क्या है ना इसमें एक अच्छी सी सॉफ्टनेस आ जाती है, तो आप थोड़ा सा मीठा सोडा ज़रूर इस्तेमाल करें। इसको डालने से कोई नुकसान नहीं है, आप मीठा सोडा ज़रूर इस्तेमाल करें। बस थोड़ा सा पानी डालकर ना एक बार फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे ढककर एक साइड रख दें। चलिए अब इसके लिए सब्जियां तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज, 2 हरी मिर्च, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और 1 टमाटर ले लिया है। इन सब चीज़ों को ना मैंने छोटे टुकड़े में काट कर रख लिया है। अब क्या करना है, इसे एक चॉपर में डाल कर ना अच्छे से हम एकदम बारीक चॉप कर लेंगे। ऐसा करने से क्या है, जो हम चीला बनाएंगे ना उसको हम बारीक एकदम पतला बना सकते हैं, लेकिन अगर जब हम चाकू से काटते हैं ना तो उसको हम ज़्यादा पतला नहीं फैला सकते। तो चॉपर में डालने से क्या है, आप इसे एकदम बारीक फैला सकते हैं, यानी पतला चीला बना सकते हैं। अब इसमें 1 टमाटर और थोड़ा सा बारीक धनिया पत्ती, ताज़ा धनिया पत्ती डालकर एक बार अच्छे से चॉप कर लेंगे। देखिए जितना बारीक आप इसे चॉप करेंगे ना, जो चीला है उतना ही पतला, उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होगा। तो चलिए इस बैटर को भी रखे हुए 10 मिनट हो चुका है। अब ये जो हमने मिक्सचर तैयार किया है ना सब्जी का, उसको इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। और ये जो बैटर की कंसिस्टेंसी है ना पतली ही होनी चाहिए, ताकि जब इसे हम तवे पर डालें तो वो एकदम से फैल जाए। अभी इसमें थोड़ा सा पानी और पड़ेगा।
बस इसकी कंसिस्टेंसी आप देख रहे हैं, ऐसी ही कंसिस्टेंसी ना हमें रखनी है। देखिए, चीला बनाने के लिए अगर आप नॉन स्टिकी पैन का इस्तेमाल करते हैं ना तो बहुत अच्छा, लेकिन अगर आप आपके पास ये नहीं है तो आप लोहे का तवा इस्तेमाल कर सकते हैं। लोहे के तवे को क्या है ना, पहले तो आप अच्छे से गर्म कर लें, उसके बाद उसके ऊपर हल्का सा ऑयल लगाएँ, पानी लगाएँ और कपड़े से पोंछ दें। फिर गैस का फ्लेम जो है ना वो मीडियम पर रख कर इस बैटर को एक दो कलछी डालकर फैला लें और इसी तरीके से ढक कर ना हम पकाएंगे। जब आपको लगे कि नीचे से अच्छा सा सेट हो गया है, सिक गया है, तब इसके ऊपर हल्का सा घी या तेल लगाकर आप इसे पलट दें। मैं इस पर घी का इस्तेमाल कर रही हूँ, वैसे आप बेसन के साथ ना सरसों का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस इसे पलट कर दूसरे साइड से भी अच्छे से सेक लेंगे। देखिए, जैसा कि मैंने बताया, इसको, इसमें जो सब्जियां हैं ना उसको आप जितना बारीक चॉप करेंगे, ये जो चीला है उतना ही ज़्यादा पतला आप इसे बना सकते हैं। पतला बनाने से क्या है, इसमें एक अच्छी सी सॉफ्टनेस बनी रहती है। बस एक चीला तो हमारा बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरीके से सारा जो चीला है ना बनाकर तैयार कर लेंगे। इसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और बनाकर अगर आप रख भी देते हैं ना तो बाद में भी आप इसे चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। इसे आप पराठे के साथ भी खा सकते हैं, ब्रेड के साथ भी लगाकर खा सकते हैं। मनपसंद चटनी के साथ आप इसे इंजॉय करें। खाने में तो अच्छा लगता ही है, सेहत के लिए भी अच्छा है और जैसा कि आपने देखा बनाने में भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आजकल मटर का सीज़न चल रहा है ना, तो आइए इस मटर से ही बनाते हैं ऐसी रेसिपी जो कि खाने में भी अच्छी लगे, बनाने में भी सिंपल हो और आपके सेहत के लिए भी अच्छा हो। तो आज मैं बना रही हूँ 1 cup ताज़े मटर से ये लाजवाब नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप क्या आपके बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे। तो आइए बनाते हैं इसे। वीडियो यानी कि रेसिपी पसंद आए ना तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए ना आधा cup धुला हुआ उड़द का दाल यानी कि बिना छिलके वाली उड़द की दाल और 1.5 cup चावल मैंने पानी में भिगो लिया है रात भर के लिए। रात भर का समय नहीं है तो कम से कम 4 से 5 घंटे आप ज़रूर भिगो कर रखें। उसके बाद इसे एक बार ना साफ पानी से धो लें और उसके बाद एक ग्राइंडर में डालकर 3 से 4 चम्मच या ज़रूरत के अनुसार पानी डालकर ना इसका हल्का दरदरा या पेस्ट, आप एकदम फाइन पेस्ट भी इसका तैयार कर सकते हैं। तो मैंने इसे हल्का दरदरा ही रखा है, ज़्यादा बारीक नहीं किया है। पीसने के बाद ना इसे हम 2-3 मिनट अच्छे से फेंट लेंगे।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक से डेढ़ छोटा चम्मच नमक और वन फोर्थ छोटा चम्मच इसमें मीठा सोडा डाल दें। इसे डाल करना हम दो तीन मिनट के लिए और अच्छे से फेंट लेंगे। बस ये बैटर हमारा तैयार हो चुका है तो इसे एक साइड कर दें और एक प्लेट तैयार कर लें जिसमें कि इसे हमने स्टीम करना है। अब एक ग्राइंडर जार लें और उसमें डाल दें दो तीन हरी मिर्च, आधा इंच अदरक का टुकड़ा छील कर इसे धोकर छोटे टुकड़े में काट लें और एक कटोरी के करीब ताज़ा हरा धनिया पत्ती। और इसी के साथ इसमें थोड़ा सा करी पत्ता, ताज़ा करी पत्ता डाल दें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप ताज़ा मटर। इसमें मैंने ताज़ा मटर का ही इस्तेमाल किया है। ताज़े मटर से क्या है ना, ये रेसिपी जो है ज़्यादा अच्छी लगेगी। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें, स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। एक छोटा चम्मच नमक आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इसे बंद करें और एकदम फाइन पेस्ट इसका तैयार कर लें। देखिए, ये पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है। अब इसे एक साइड रख देते हैं। जो हमने बैटर तैयार किया था ना दाल और चावल का, उसमें एक पाउच मैंने इनो का डाल दिया है, लेमन फ्लेवर वाला, और थोड़ा सा इसके ऊपर पानी डाल कर ना अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए, इनो डालने के बाद ना ये बहुत जल्दी फूल जाता है, तो इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है कि इसको आपने बहुत जल्दी जल्दी काम करना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप आराम आराम से इसको मिक्स करें और जिस प्लेट को हमने तैयार करके रखा है ना, उसमें इस मिक्सचर को डाल दें। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना डालें कि इसमें हम दो लेयर कर सकें। बाकी जो बैटर है ना, अगर ज़्यादा हो जाता है तो आप दूसरे बर्तन में स्टीम करने के लिए रख सकते हैं। तो अब इसे स्टीम कर लेते हैं। तो इसको स्टीम करने के लिए मैंने पहले से ही एक कढ़ाई में दो ग्लास के करीब पानी डालकर गर्म कर लिया था। अब इसे ढक कर धीमी आंच पर ना तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब बाकी का जो बैटर है ना, उसको मैंने थोड़ा एक बोल में निकाल लिया है। और अब जो हमने ये मिक्सचर तैयार करके रखा था ना, हरे धनिए का और मटर का, उसको इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए, ये मिक्सचर मैंने बना लिया है। इसे स्टीम होते हुए ना तीन से चार मिनट ही हुआ है, ज़्यादा स्टीम अभी नहीं करना है। बस ऐसा करने से क्या है ना, जब इसके ऊपर हम दूसरा लेयर डालेंगे तो ये अंदर दबेगा नहीं। बस हल्के हाथों से थोड़ा-थोड़ा बैटर इसके ऊपर डालते जाएं और हल्के हाथों से फैलाते जाएं।
बस अब इसे ढक करना करीब 10 से 15 मिनट के लिए धीमी आंच पर छोड़ देंगे। 10 मिनट बाद आप एक बार चेक ज़रूर कर लें कि ये अच्छे से स्टीम हुआ है कि नहीं। अगर नहीं हुआ है तो 3-4 मिनट के लिए और छोड़ दें। अभी टोटल 12 मिनट ही हुआ है, एक बार चेक कर लेते हैं इसे। देखिए ये बहुत ही अच्छे से स्टीम हो चुका है, तो अब इसे बाहर निकाल लेते हैं। बाहर निकालने के बाद ना थोड़ी देर रुक जाएं, उसके बाद कुछ सेकंड्स के बाद इसे हम अपने मन चाहे साइज़ में ना कट कर लेंगे। चलिए अब इसके लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए एक तड़के पैन में ना मैंने 2 चम्मच के करीब घी डाल दिया है। घी को थोड़ा गर्म हो जाने दें। अब इसमें एक छोटा चम्मच राई डाल दें, इसी के साथ थोड़ा सा हींग डाल दें और खड़ा लाल मिर्च डाल दें। ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च लिया है। इसको थोड़ा सा चला लेते हैं और अब इसमें थोड़ा सा ताज़ा करी पत्ता डाल दें। देखिए इस चीज़ को ना आप एक बड़े कढ़ाई में भी कर सकते हैं। उसमें क्या है कि आप जो हमने ये ढोकला बना के रखा है ना, उसको आप कढ़ाई में तड़का डालने के बाद ना कढ़ाई में अच्छे से उसको थोड़ा देर सौटे कर लें और उसके बाद उसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा नींबू का रस डालकर आप इसे गर्मा-गर्म अपने मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगता है। या इस तरीके से आप सिंपल से भी तड़का लगाकर इसे तैयार कर सकते हैं। जैसा आपको मन करे ना उस तरीके से आप इसे सर्व कर सकते हैं। बस अच्छे से इसे फैला लें। इसे तो मैंने सर्व किया है हरे धनिया की चटनी के साथ। आप इसे नारियल की चटनी है, मूंगफली की चटनी है, जैसे मर्जी आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगता है और बनाने में भी आपने देखा कितना ज़्यादा सिंपल है। तो उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे आप पहले तो आप बनाइए, उसके बाद फीडबैक देकर बताइएगा ज़रूर कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
एकदम मार्केट जैसा सॉफ्ट, स्पॉन्जी, जूसी ढोकला आप घर पर बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल बना सकते हैं। आप एकदम सही रेसिपी देख रहे हैं। इस रेसिपी को देखने के बाद ना आप जब भी घर पर ढोकला बनाएंगे एकदम मार्केट जैसा यानी कि हलवाई जैसा आप बना सकते हैं। तो आइए बनाते हैं इसे। पूरी वीडियो आप ज़रूर देखें परफेक्ट ढोकला बनाने के लिए। तो एक कप ले लें या बोल ले लें और उसमें डाल दें चार से पाँच चम्मच दही। इसी के साथ थोड़ा सा पानी डाल दें, आधा छोटा चम्मच नमक डाल दें, एक से डेढ़ चम्मच इसमें चीनी डाल दें, एक से डेढ़ चम्मच नींबू का रस डाल दें। इसी के साथ डेढ़ छोटा चम्मच इसमें तिल का तेल डाल दें। अब इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स करना है, यानी तब तक इसे मिक्स करना है जो हमने इसमें चीनी डाला है ना वो घुल नहीं जाए। बस अब इसे एक साइड रख दें। अब एक मिक्सिंग बोल लें और उसके ऊपर इस तरीके से एक छन्नी रख दें। ढोकला बनाने के लिए ना बेसन को छानना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें मैंने डाल दिया है डेढ़ कप बेसन और ये जो बेसन मैं इस्तेमाल कर रही हूँ ना ये मोटा वाला बेसन है। तो मैं तो यही कहूँगी कि आप ढोकला बनाने के लिए मोटा बेसन इस्तेमाल करें। बस अच्छे से इसे छान लें। अब जो हमने ये मिक्सचर तैयार करके रखा है ना दही का, उसको इसमें थोड़ा-थोड़ा डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। एक बार में सारा नहीं डालें, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना गाढ़ी होनी चाहिए, फ्लोइंग होनी चाहिए। अब क्या है ना जो मैं आपको बताने वाली हूँ, इसे हमने फेंटना है करीब चार से पाँच मिनट के लिए। ये बहुत ही ज़रूरी है एक परफेक्ट ढोकला बनाने के लिए। तो आप बीच-बीच में रुक सकते हैं, लेकिन इसे हमने चार से पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए फेंटना है और एक ही डायरेक्शन में इसे फेंटें। ऐसा करने से क्या है ना ये जो बैटर है ना हल्का हो जाएगा, उससे क्या है जो ढोकला बनेगा एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार होगा। चार से पाँच मिनट फेंटने के बाद ना इसे ढक कर करीब पंद्रह मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। ये करना भी बहुत ही ज़रूरी है। तो फेंटने के बाद पंद्रह मिनट के लिए इसे एक साइड रख दें। अब जिस बर्तन में हमने ढोकला बनाना है ना उसको थोड़ा सा ऑयल डालकर ग्रीस कर लें।
इसके लिए आप कोई भी बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं। इधर इसे रखे हुए पंद्रह मिनट हो चुका है। एक बार फिर से ना तीन चार मिनट के लिए अच्छे से फेंट लें उसी डायरेक्शन में। ये बहुत ही ज़रूरी टिप है। ऐसा करने से क्या है, एकदम परफेक्ट ढोकला बनकर तैयार होगा। देखिए, तीन चार मिनट मैंने फेंट लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक पाउच इनो का। ये लेमन फ्लेवर वाला इनो है। इसी के ऊपर एक चम्मच के करीब पानी डाल दें और हल्के हाथों से मिक्स कर लें। बहुत देर तक नहीं करना है, बस इनो को अच्छे से मिक्स कर ले, कर लेना है। ओवर मिक्स नहीं करना है हमने। मिक्स करने के बाद ना फटाफट से इसे उसी बर्तन में पलट दें जिसको कि हमने ऑयल लगा के रखा है। देखिए, बर्तन में डालने के बाद ना इसको हमने टैप नहीं करना है, एज it is उठाकर इसको हमने उसी बर्तन में रख देना है जिसमें कि हमने इसे स्टीम करना है। तो स्टीम करने के लिए ना आप पहले से ही पानी तैयार करके रखें, यानी गर्म होने के लिए रख दें, ताकि इनो डालने के बाद ना इसे हम फटाफट से कढ़ाई में रख सकें। बस अब इसे ढक दें और मीडियम फ्लेम पर ना करीब पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट में तो वैसे ये स्टीम हो जाता है, लेकिन पंद्रह मिनट बाद भी अगर आपको लगता है कि थोड़ा कच्चा रह गया है तो आप दो तीन मिनट के लिए और छोड़ सकते हैं। अभी पूरे पंद्रह मिनट हो चुके हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए, ये बहुत ही अच्छे से स्टीम हो चुका है। अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे ढक करना ऐसे ही पाँच मिनट के लिए छोड़ दें। ऐसा करने से क्या है, बहुत ही अच्छे से ये मॉइस्ट हो जाता है और एकदम सॉफ्ट जूसी बनकर तैयार होता है। तो पाँच मिनट बाद इसे मैंने बाहर निकाल लिया है। थोड़ा सा ठंडा हो जाने दें, उसके बाद चाकू से ना इसके किनारों को अलग कर लें। अब इसे हम डीमोल्ड कर लेंगे ऐसे। देखिए, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है ना, कितना अच्छा ये ढोकला बनकर तैयार हुआ है। और जब ये ठंडा हो जाएगा ना, ढोकला को क्या है कि हमने ठंडा सर्व करना होता है, तो जब ये ठंडा हो जाएगा ना, ये और ज़्यादा जूसी और स्पॉन्जी हो जाएगा। तो बस अब इसे मन चाहे साइज में कट कर लेते हैं। तो चलिए अब इसके लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। एक तड़का पैन लें और उसमें डाल दें एक से दो चम्मच के करीब तिल का तेल। इस रेसिपी में मैंने तिल का तेल ही इस्तेमाल किया है। एक छोटा चम्मच राई डाल दें या सरसों डाल दें, थोड़ा सा हींग डाल दें, चार से पाँच हरी मिर्च इसको इस तरीके से कट करके डाल दें। कुछ सेकंड्स के लिए ना इसे हम फ्राई कर लेंगे।
अब इसमें ताज़ा करी पत्ता डाल दें। कुछ सेकंड्स के लिए इसे भी फ्राई कर लें। अब इसमें एक छोटा चम्मच तिल डाल दें, यानी सफ़ेद वाला तिल डाल दें। अब इसमें एक कप के करीब पानी डाल दें। एक या डेढ़ कप पानी आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें दो चम्मच चीनी डाल दें। इसी के साथ एक से डेढ़ चम्मच नींबू का रस डाल दें और चीनी के घुल जाने तक ना इसे हम पका लेंगे। मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब इस तैयार किए हुए तड़के को ना हम ढोकले के ऊपर डाल देंगे। तड़का डालने के बाद ना इसे हमने फ्रिज में रख देना है करीब दो से तीन घंटे के लिए। उसके बाद ही इसे हम सर्व करेंगे। ऊपर से मैंने बारीक किया हुआ धनिया पत्ती डाल दिया है। आपको मैं अभी दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट और जूसी ये बनकर तैयार हुआ है। अभी देखिए मैंने इसे फ्रिज में नहीं रखा है। फ्रिज में रखने के बाद क्या है ना, ये ठंडा भी हो जाएगा। खाने में तो अच्छा लगता है ये ढोकला ठंडा, लेकिन जब आप इसे दो से तीन घंटे बाद देखेंगे ना, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं अभी ये एकदम थोड़ा गर्म भी है, लेकिन उसके बावजूद ये एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। आप इस रेसिपी को ना जैसा मैंने बताया है उस तरीके से बनाइएगा ज़रूर, आपको इतना अच्छा लगेगा कि मन करेगा बार-बार इसे बनाकर खाएं। तो कैसी लगी आज की रेसिपी, उम्मीद करती हूँ बहुत पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो ना तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज मैं बना रही हूँ मूंग दाल का चीला। जो चीला आप शादी पार्टी में एंजॉय करते हैं ना, वही वाली रेसिपी मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ। बेहद सिंपल रेसिपी है, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगता है। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो यानी कि रेसिपी अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए बनाते हैं इसे। तो सबसे पहले ना इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है एक गाजर, एक छोटा प्याज, थोड़ा सा धनिया पत्ती, दो तीन हरी मिर्च और आधा इंच अदरक का टुकड़ा। इन सब चीज़ों को क्या है ना एकदम बारीक करना है। मैंने इस तरीके से छोटे टुकड़े में काट कर एक चॉपर में डालकर एकदम अच्छे से फाइन चॉप कर लिया है। आप चाहें तो इन चीज़ों को चाकू से भी एकदम बारीक बारीक कट कर सकते हैं। बस इन सारी चीज़ों को एकदम फाइन चॉप कर लें।
इसी के साथ हमें ज़रूरत है पनीर की। तो मैंने लिया है 200 ग्राम पनीर। देखिए, जितना हमने चीला बनाना हो ना, पहले उतना ही पनीर हमने कद्दूकस करना है। सारा पनीर या सारा मिक्सचर हमने एक बार में तैयार नहीं करना है। जितना बनाना हो उतना ही पनीर आप कद्दूकस करें और कद्दूकस करने के बाद इसमें दो से तीन चम्मच ये जो हमने सब्जियों को चॉप करके रखा है ना, उसे डाल दें। इसी के साथ थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा इसमें लाल मिर्च का पाउडर, ये चीज़ें आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी इसमें नमक नहीं डालना है। नमक डालने से क्या होगा कि ये पानी छोड़ देगा। तो जब हमने चीला बनाना होगा ना, उस टाइम इसमें नमक डालेंगे। तो अभी इसे अच्छे से मिक्स करके एक साइड रख दें। चीला बनाने के लिए मैंने लिया है एक cup मूंग का दाल। इसको अच्छा सा क्रिस्पी बनाने के लिए ना मैंने इसमें दो चम्मच चावल डाल दिया है। आप सिर्फ मूंग के दाल से भी ये रेसिपी बना सकते हैं। वैसे इसे सिर्फ मूंग के दाल से बनाया जाता है, लेकिन क्रिस्पीनेस देने के लिए मैंने इसमें दो चम्मच चावल डाल दिया था। तो बस इसे चार से पाँच घंटे के लिए भिगो कर रख दें या रात भर के लिए रख दें। उसके बाद एक ग्राइंडर में इसे डाल दें। अब इसमें थोड़ा सा हींग डाल दें, आधा इंच अदरक का टुकड़ा बारीक करके डाल दें, दो तीन हरी मिर्च डाल दें, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दें। ज़्यादा हल्दी पाउडर नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है। नमक स्वाद के अनुसार डाल दें। इसी के साथ इसमें एक छोटा चम्मच जीरे का पाउडर डाल दें, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डाल दें। बस इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से पीस लेना है। एकदम फाइन पेस्ट इसका हमने नहीं तैयार करना है, हल्का दरदरा ही रखना है। और ध्यान रखें, इसे हमने बिना पानी डाले ही पीसना है। जब आप पीसेंगे ना, देखेंगे कि पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, बिना पानी डाले ही इसका एक थिक बैटर हमने तैयार करना है। वन फोर्थ छोटा चम्मच इसमें मीठा सोडा डालकर दो तीन मिनट के लिए ना अच्छे से फेंट लें। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और डाल दिया है। बस दो तीन मिनट ना इसे अच्छे से फेंट लेंगे। देखिए, ये बैटर हमारा तैयार हो गया है। अब जो हमने पनीर और सब्जियों का मिक्सचर तैयार करके रखा है ना स्टफिंग के लिए, उसमें थोड़ा सा नमक डाल दें। नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए, नमक उसी समय डालना है जब हमने चीला बनाना हो।
तो चलिए अब चीला बना लेते हैं। तो चीला बनाने के लिए मैं ये नॉन स्टिकी पैन इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास लोहे का तवा है तो पहले तो उसे अच्छे से गर्म करें, उसके बाद उसके ऊपर हल्का सा पानी पानी का छींटा डाल दें, थोड़ा सा ऑयल लगाकर उसके बाद ये बैटर हम उसके ऊपर डालेंगे। अगर नॉन स्टिकी पैन इस्तेमाल कर रहे हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, बस कपड़े से अच्छे से पोंछ दें और उसके बाद एक कलछी भर के ये बैटर डालकर एकदम पतला आप फैला दें। वैसे जो शादी पार्टी में मिलता है चीला वो एकदम छोटे-छोटे बनाए जाते हैं, लेकिन घर पर आप इस तरीके से बड़े-बड़े चीले भी बना सकते हैं। ये आपकी चॉइस है, बड़ा या छोटा कैसा बनाना चाहते हैं। बस तवे को घुमाते हुए ना इसे हम अच्छे से सेंक लेंगे। अच्छे से सेकने के बाद ना इसके ऊपर हल्का सा ऑयल लगा दें और उसके बाद क्या है ना इसे हम पलट कर दूसरे साइड से भी थोड़ा सा सेक लेंगे। कुछ सेकंड्स के लिए ऐसे छोड़ दें और वापस से इसे पलटें और अब इसके ऊपर हम स्टफिंग लगाएंगे। बस अब इसे फोल्ड करें और अपने मनपसंद चटनी के साथ सर्व करें। इसे क्या है ना, आप खट्टी मीठी इमली की चटनी, हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। इन दोनों चटनी के साथ ना ये बहुत ही लाजवाब लगता है। इस तरीके से आप छोटे-छोटे टुकड़े में कट करें और प्लेट में इसे सर्व करें। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं कैसे बनाना है। तो कपड़े से तवे को साफ़ कर लें, अगर नॉन स्टिकी है तो सिंपल आप सिर्फ कपड़े से पोंछ कर इस बैटर को डाल सकते हैं, लेकिन अगर लो, लोहे के तवे पर बना रहे हैं तो आप इसके ऊपर अच्छे से ऑयल ज़रूर लगाएं। उसके बाद ये बैटर डालकर आप फैला लें। देखिए ये वाला चीला मैंने छोटा ही बनाया है, तो हल्का सा ऑयल लगाकर इसे पहले पलट दें, उसके बाद कुछ सेकंड्स के लिए छोड़ दें और फिर उसके बाद इसके ऊपर स्टफिंग इस तरीके से लगाएं, फोल्ड करें, छोटे-छोटे टुकड़े में कट करें और अपने मनपसंद चटनी के साथ इसे सर्व करें। आप इस रेसिपी को बनाइएगा ज़रूर, आप देखेंगे इतनी अच्छी रेसिपी है ना, आपको ऐसा लगेगा अरे ये तो वही वाला स्वाद है जो हम उस पार्टी में खाए थे। तो आप इस रेसिपी को बनाइए, उसके बाद फीडबैक देकर बताइएगा ज़रूर कि आपको रेसिपी कैसी लगी। उम्मीद करती हूँ बहुत पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.